नमस्कार, सभी विद्यारतियों को इस कक्षा में स्वागत है हम इससे पहली कक्षा में कारग के बारे में सीख चुके है आज की कक्षा में हम वाक्षी के बारे में सीखेंगे पहले इन वाक्षीयों को देखिए विमला आम काती है राधा गीत गाती है इन शब्दों के समुह को हम क्या कहते है बताईए जी हाँ, सही बताया आपने वाक्य कहते है दो या दो से अधिक शब्दों के सार्तक समुह को वाक्य कहते है वाक्य के दो अनिवार्यत तत्व होते है पहला उद्देश और दूसरा विधेई जिसके बारे में बात किया जाए उसे उद्देश कहते है और जो बात की जाए उसे विधेई कहते है उदाहरन के लिए मोहन हैदराबाद में रहता है इसमें उद्देश मोहन है और विधेई हैदराबाद में रहता है वाक्य भेद दो प्रकार से किये जा सकते है पहला अर्थ के आदार पर वाक्य भेद दूसरा रचना के आदार पर वाक्य भेद आज की कक्षा में हम अर्थ के आदार पर वाक्य भेद सीखेंगे अर्थ के आदार पर आठ प्रकार के वाक्य होते है पहला विधान वाचक वाक्य दूसरा निशेद वाचक वाक्य तीसरा प्रश्न वाचक वाक्य चौता विस्मयादी वाचक वाक्य पांचवा आज्ञा वाचक वाक्य चटवा इच्चा वाचक वाक्य सातवा संदेह वाचक वाक्य आटवा संकेत वाचक वाक्य पहला हम विदान वाचक वाक्य के बारे में सीखेंगे विदान वाचक वाक्य जिन वाक्यों से किसी क्रिया के करने या होने की सामान्य सूचना मिलती है उसे विदान वाचक वाक्य कहते है उदाहरन मैं कल हैदराबाद गया था हम सनान कर चुके सूर्य पश्चिम में डूबता है निशेद वाचक वाक्य जिन वाक्यों से किसी कारी की ना होने का बोध होता है उसे निशेद वाचक वाक्य कहते है उदाहरन सरिता नहीं नाचेगी शाम आज नहीं पड़ेगा गनित के अध्यापक ने कक्षा नहीं ली तीसरा प्रश्ण वाचक वाक्य जिन वाक्यों से प्रश्ण किया जाए उन्हें प्रश्ण वाचक वाक्य कहते है तुम पढ़ने कब जाओगे तुम्हारा गर कहा है क्या तुम केलोगे चौता विस्मयादी वाचक वाक्य जिन वाक्यों से आश्चर्य, शोक, हर्ष और ग्रुना आदी के बाव व्यक्त हो उन्हें विस्मयादी वाचक वाक्य कहते है पुदा हरन अरे इतनी लंबी रेल गाड़ी आख बड़ा अनर्थ हो गया कैसा सुन्दर दृष्य है पांच्वा आज्ञावाचक वाक्य जिन वाक्यों से आज्ञाः या आनुमती देने का बोध हो उन्हें आज्ञावाचक वाक्य कहते है उदा हरन अपना अपना काम करो चुप रहिये इदर बैटिये आदी चट्वा इच्चावाचक वाक्य वक्ता की इच्चा आशा या आशीर्वाद को व्यक्त करने वाले वाक्य इच्चावाचक वाक्य कहलाते है उदा हरन इश्वर तुम्हें लंबी आयू दे नव वर्ष मंगल मैं हो बगवान करे आपका सब काम हो जाए सात्वा संदेह वाचक वाक्य जिन वाक्यों में कारी के होने में संदेह अत्वा संभावना का बोध हो उन्हें संदेह वाचक वाक्य कहते है उदा हरन के लिए संभवत वहु सुदर जाए वहु शायद आये शायद मैं बाहर चला जाओंगा आत्वा संदेह वाचक वाक्य जिन वाक्यों से एक क्रिया से दूसरी क्रिया पर निर्बर होने का बोध हो उन्हें संकेत वाचक वाक्य कहते है उदा हरन के लिए यदी चुटिया हुई तो हम दिल्ली अवश्य जाएंगे वर्षा हुई तो फसल अच्ची होती आप आते तो समस्याएं दूर हो जाती नमस्कार